Hello Guys, How are you? My name is Somya. What am I bringing you to? I brought you to this coffee. Yes, coffee. But not for coffee. Today we will prepare a very easy face scrub. Actually, this is not a face scrub. You can use it in your hands, feet or feet. It is very good. And it is very easily ready. And it is ready to be ready. You don't need a lot of things. Because almost all things are available at home. So, to be ready to be ready, we need olive oil, coffee and sugar. So, let's get started. So, let's get started. Hi guys, I am back. And here we have coffee scrub. So, let's get started. So, let's see. What do we have? We have a Nescafe. It is 4.5 grams. Which will be enough for our scrub. And here we have sugar. So, let's get started. I will say something here. As you can see. It is a little coarse granules. So, if you are available. And if you can use it. So, let's use a little fine version. Sugar. And if there is no problem. If there is no problem. If there is no problem. This coarse version. We will mix it a little well. In coffee. So, it will be fine. With coffee. So, next. We have olive oil. We can use any olive oil. It is not necessary that it is extra virgin. So, yes. Let's start. Here we are taking this whole bowl. I guess. In this bowl. There was a whole spoon full. In this bowl. This whole spoon full. There is full. Whole spoon full. In this bowl. Here we add. One spoon of sugar. Mix it a little can. अब इसमें जाएगा ओलिव ओलिव ओल आप दो स्पून के अराउंड हम इसमें ले रहे हैं अच्छी यह स्क्रब जो है ड्राइ स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें ओलिव ओल है शुगर आपकी स्किन को अच्छा से करेगी और काई बर क्या होता है कि जिनको होती है जैसे की मुझे है तो अगर मैं स्क्राब करती हूं अपने फेस पे तो फिर बहुत जादा मुझे ड्राइनस फील होती है इचिनेस फील होती है अगर मैं स्क्रब कलती से भी थोड़ा जादा कर लूँ तो उससे क्या होता है कि मेरी स्किन बहुत फ्लेकी हो जाती है क्योंकि उसमें उसके जो नाच्रल ऑईल होते हैं वो वश आफ हो जाते हैं तो ये स्क्रब अच्छा इसलिए भी है ड्राइ स्किन क क्योंकि इस में शुगा है, जोकी एकस्पॉलियेट करेगा कॉफी यह जो कि आपके स्किन के लिए भुत अच्छी है और ओलिवैर Shanghai जब आप स्क्रब करेंगे तो शुगर तो एकस्पॉलियेट कर रहा है आपकी स्किन को, लेकिन ओलिवोः वह मुश्च्चर खोने नहीं तो येस जैसा कि आप देख सकते हैं ये रेडी हो चुका है एक बात और अगर आपको जो है fine version of sugar available नहीं है और ऐसा ही course version है तो मैं ये बोलना चाहूंगी कि थोड़ा हलका हाथ यूज करें बहुत जादा harsh movements ना करें अपने skin पे क्योंकि हो सकता है कि अगर बहुत जादा harsh movements आप करें तो उससे आपकी skin जो है उस पे rashes आ सकते हैं otherwise ये बहुत अच्छा scrub है और इसे आप नहाने के आगे यूज कर सकते हैं और फिर आपको results खुद मालूम पर जाएंगे तो हमारा scrub ready है अब चलिए हम इसे apply करेंगे और इसके end result चेकरें हमारा face scrub ready हो चुका है बिलकुल और इसको अच्छे से जब आप mix करेंगे तो जो sugar है वो घुलने लग जाएगी तो मैं अब इसे अपने face भी यूज करके आपको इसके reviews दोंगी तो मैं थोड़ा सापने हाथ पे ले लेती हूं हाँ एक चीज यह कि आप एक साथ अपने हाथ पे बहुत सारा लेंगे तो वो यूनों fell off हो जाएगा क्योंकि यह बहुत ज़्यादा ड्राय तो नहीं है सकते लेकर एज एक बार में थोड़ा थोड़ा लीजिए उसे अपलाई कीचिए पहले अच्छा होगा कि अगर आप इसे अपने हाथों के बीच में थोड़ा सा वाम अप कर लें उससे आपको यूज करने में असानी होगी यस तो अब मैं आपको लगा के दिखाऊंगी बहुत थलके हाथ आपको यूज करने हैं अगर आपने बहुत थाशली किया तो आपकी सकते है बहुत हलके हाथ से स्रक्ला मोशन में थे एक दिखाऊंची के जिए ईट्फिल्स सो गूद अझाल्समेल्स अमीजिग वैसे मुजह कवह थे लगती है तो कवी इन अनी फॉम आम आट रड़्याँ ईड़ुगी इसे आप वीक में एक बार यूज़ कर सकते हैं लाने के आगे अच्छा होगा अगर आप इसे यूज़ करें क्योंकि उससे आपकी स्किन बहुत अच्छे से एक्सफॉलियेट हो जाएगी और सर्दियों के लिए तो यह बहुत अच्छा है ओलिव औल से मेरी स्किन मज़े ड्राइ फिल नहीं हो रही और कॉफी एंड शुगर अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं मुझे इस जगे पर यहां पर बहुत ड्राइ स्किन होती है सो मैं यहां पर थोड़ा हलके हाथ यूज़ कर रहे हूं जिससे की मेरी स्किन भी बहुत अच्छे से एक्सफॉलियेट हो जाए और मुझे कोई आफ्टर इशूज भीना हो सो मेरा स्क्राबिंग का प्रोसेस पूरा हो चुका है अब मैं इसे वाच करूंगी और फिर आपको इसके रिजल्स दोंगी सो मैंने अपना फेस वाच कर लिया है और आज यू जाए नाच्रल सा ग्लो है फेस पे विदाओ अनी क्रीम और बीबी क्रीम चीशी क्रीम अनी इस स्क्राब की सबसे अची चीज है कि मेरी स्किन बिल्कुल ड्राइन फेल होडी जैरली क्या होता है कि को भी मैं स्क्राब स्क्राब के बाद मैंने सिंप्ली से वाच अफ कर लिया है और मुझे इतना स्मूध फील हो रहा है अभी और कोई ड्राइनस नहीं है लेट सी मैं थोड़ा सा अपना फेस वाइप कर लो yes so oh my god it's a very soft and amazing scrub and which is very easily ready when you want to do it freshly ready and you can use it to share it with me if you like this scrub and subscribe to me as I am for you के लिए और ऐसे ही बहुत क्यूट क्यूट अच्छे अच्छे विडियोज लेके आती रहूंगी so आज के लिए बस इतना ही बाबाई